सो हेलो एवरीवन, तो CGL 2023 के एस्पिरेंट्स का इस समय कुछ यही हाल है, है ना। ओ भाई मारो मुझे, क्यों? क्योंकि अब एसएससी जो है हर रात <laughs> कुछ तूफ़ानी करती है। माना सबका मन होता है रात को तूफ़ानी करने का, लेकिन ये सारी चीज़ें घर में करनी चाहिए, है ना। स्टूडेंट्स के साथ खिलवाड़ नहीं करना चाहिए कि स्टूडेंट्स की रातों की नींद जो है ख़राब हो जाए। अब कल रात को फिर उन्होंने एक बम फोड़ा, and that is revise result का बम। अभी तक जो रिजल्ट था वो फाइनल नहीं था इनके अकॉर्डिंग, और इसलिए इन्होंने अभी रिवाइज रिजल्ट निकाला है। यानी कि इस रिवाइज रिजल्ट में इन लोगों ने तेईस घरों में बम फोड़ा है और तेईस घरों में खुशी का हम बोल सकते हैं बम फोड़वाया है, और तेईस घरों में गम का। अब तेईस एस्पिरेंट जो पुरानी वाली पीडीएफ में थे, लिस्ट में थे, उनको हटा दिया इन लोगों ने, not selected बोल दिया है, और तेईस नए लोगों को इंक्लूड कर दिया है। फॉर्चुनेटली अभी हैं अपने तीन चार स्टूडेंट से मुझे मैसेज किया था कि सर हमारा सिलेक्शन हो गया, और मतलब फॉर्चुनेटली अभी तक ऐसा किसी स्टूडेंट का तो मैसेज नहीं आया कि मैं सेलेक्ट नहीं हुआ, लेकिन कोई तो है ना ट्वेंटी थ्री एस्पिरेंट, और उन्होंने बाकायदा लिस्ट भी रिलीज़ की कि कौन है ट्वेंटी थ्री एस्पिरेंट, ठीक है। तो कोई ना कोई तो है ही है। तो उनके साथ अब सोचिए कि उन लोगों ने मतलब खुशियाँ मनाना स्टार्ट कर दिया होगा कि हमारा सिलेक्शन हो गया डिफरेंट पोस्ट पे, और अभी क्या हम उनको सुनने को मिल रहा है कि वो है ही नहीं, सिलेक्शन ही नहीं हुआ आपका। तो ये मतलब घोर मजाक है, और वो तो उनका रिएक्शन तो कुछ यही होगा, ठीक है। और ये सिर्फ ट्वेंटी थ्री अभी एस्पिरेंट के साथ नहीं है, बाकी भी एस्पिरेंट है जिनकी दो तीन रैंक्स ऊपर नीचे हुई हैं। लेकिन जो अभी जो मेन इशू है that still stands unresolved, and that was वही कि मतलब लोगों की रैंक ना जाने कहाँ से कहाँ हो गई हैं। मतलब टॉप टेन में जो मैं मेरा मतलब अनुमान था, टॉप टेन में आ, मैं पर्सनली जानता था कि हाँ इन लोगों के तीन चार ऐसे स्टूडेंट्स थे कि ये आने ही वाले हैं टॉप टेन में, ठीक है। जैसे कि एक स्टूडेंट थी उसकी रैंक थर्ड चल रही थी महक की, उस पर जो रैंक है क्यों होता है उस पर, और अभी उसकी रैंक है ट्वेंटी सिक्स्थ। ऐसे एक स्टूडेंट है जिसकी फोर्थ रैंक चल रही थी, I think Amit, उसकी रैंक अभी सेवेंटी सेवन है। अभी मुझे कल वाला का तो नहीं पता, कल के अकॉर्डिंग अगर ऊपर नीचे हो गया, लेकिन जो पहले वाली जो पीडीएफ आई थी उसके अकॉर्डिंग बता रहा हूँ कि जिसकी रैंक थर्ड चल रही थी वो ट्वेंटी सिक्स, जिसकी रैंक फोर्थ चल रही थी वो सेवेंटी सेवन। और ये तो सिर्फ जस्ट एक एग्जाम्पल, कुछ एग्जाम्पल है। किसी की जो रैंक चल रही थी तीन सौ के अराउंड, उसकी रैंक आई आ रही है डेढ़ हज़ार के अराउंड। तो ये जो अभी इशू है कि इतना ज़्यादा मतलब ऊपर नीचे चीज़ें कैसे हो गई, ये अभी भी चीज़ें अनक्लियर हैं, और ये चीज़ें क्लियर तभी होंगी जब आंसर की आ जाएगी, और आंसर की का अभी तक कोई अता पता नहीं है। तो जब तक आंसर की नहीं आती है तब तक I think सभी जो एस्पिरेंट है उनकी जान वही हलक पे है कि क्या होगा और क्या नहीं होगा, कि ऐसा तो नहीं कि फिर से ये एक री रिवाइज रिजल्ट निकाल दें, है ना, जैसे होता है ना ultra ultra max ultra max pro, <laughs> तो इस तरह से फिर से एक नया रिजल्ट आ जाए और उसमें फिर से कुछ चेंजेस ना हो जाएं। क्योंकि जो स्टूडेंट्स के साथ ऐसा हुआ है कि उनको लग रहा है कि <clears throat> हमारे आंसर की में इतने मार्क्स थे, हमारे जैसे जैसे काफ़ी सारे एस्पिरेंट की सर हमारे फ्रेंड के इतने मार्क्स थे, उसका सिलेक्शन हो गया, उसको जीएसटी इंस्पेक्टर मिल गया, हमें कुछ नहीं मिला। तो ऐसे लोग शांत नहीं बैठने वाले और बैठे भी नहीं हैं वो लोग, क्योंकि वो डायरेक्टली मतलब एसएससी को कॉल कर रहे हैं, मेल कर रहे हैं और प्लान कर रहे हैं सारी चीज़ें कि कैसे हम क्या करेंगे। क्योंकि कुछ लोगों के साथ तो एकदम ही जैसे मैंने बताया किसी के तीन सौ आ रही वो दो हज़ार पे खिसक गया रैंक पे। तो जो ऐसे स्टूडेंट्स हैं वो अपनी तरफ से एक्टिविटी कर रहे हैं।
अब यहाँ पे मैं किसी का पक्ष और विपक्ष नहीं ले रहा हूँ, लेकिन हाँ ये है कि जो एक्चुअल में जो चीज़ें हैं वो सामने तो आएँ, ठीक है। और यही I think बाकी टीचर्स की भी मांगे, सभी ने तो I think पता नहीं इशू रेस किया है कि नहीं किया, लेकिन आज इनको मैं पर्सनली जानता हूँ, उन लोगों ने इशू रेस किए हैं, है ना। And that is a good thing कि एक्चुअली में चीज़ें तो एकदम क्लियर कट हो, और वो तभी क्लियर कट हो सकती हैं जब आंसर की रिलीज़ होगी कि भाई इन लोगों ने क्वेश्चंस के साथ उथल पुथल किया कि मतलब काफ़ी सारे क्वेश्चंस इन्होंने सही कर दिए, काफ़ी सारे गलत कर दिए। क्योंकि मैं ऐसे भी लोगों को जानता हूँ कि भाई अगर गलत किया, मतलब अगर चेंजेस हुए भी हैं तो भी उनके पहले से ही क्वेश्चन गलत थे। तो ऐसे ही मतलब ऐसे भी काफ़ी स्टूडेंट्स हैं। तो जब आंसर की जब तक नहीं आ जाती तब तक ये बता पाना कि कैसे ये सारी चीज़ें हुई हैं उथल पुथल, ये काफ़ी मुश्किल है। क्योंकि पहली बार ऐसा हुआ है कि मतलब जो प्रिडिक्शंस चल रहे थे कि हाँ भाई इसकी इतनी रैंक, इसकी इतनी रैंक, वो सब चेंज हो गए हैं, ठीक है। तो मेरी उम्मीद तो यही है कि जो लोगों का सिलेक्शन, जो जो लोग टॉप रैंक्स पे बैठे हुए हैं, फिर जिन लोगों का सिलेक्शन हो गया, जो टॉप रैंक पे बैठे हुए हैं उनका तो खैर चाहे कुछ भी चेंजेस हो सिलेक्शन तो उनका होगा ही। लेकिन अब ये है कि जो लोग बॉर्डर पे उनके साथ कुछ अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट्स ना हो जिस तरह से ये एसएससी करती है रात में, ठीक है। तो अब मैं सिर्फ यही कह सकता हूँ और अपनी तरफ से यही वॉइस रेज कर सकता हूँ बीइंग अ टीचर कि as soon as possible answer key release होनी चाहिए। बाकी इसको लेके जो आप अपने जो थॉट्स हैं जो वो अपने कमेंट सेक्शन में रख सकते हैं। बाकी तो मेरा यही मानना है कि जब तक ये चीज़ें नहीं हो जाती हैं क्लियर, तब तक बहुत ज़्यादा आपको, खासकर जो लोग बॉर्डर पे हैं, बहुत ज़्यादा आप आपको नहीं बताना चाहिए दूसरों को, है ना। क्योंकि अभी सोचिए कि जो 23 स्टूडेंट्स हैं अनफॉर्चुनेटली इन्होंने तो सब कुछ और बिल्कुल खुशी भी होती है, लेकिन अब सोचिए उनके साथ क्या मतलब बीत रही होगी, है ना। तो खैर बस यहीं पे इस वीडियो को एंड करते हैं, छोटी सी वीडियो थी, thank you.